ओम स्री गने शाय नमदोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 31 मई बुद्वार के रासी फलके पारे में कीह दिन कुम्बराशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महतपपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगोस रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सकें चड़ी दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा कुम्ब रासी वालों के लिए बुद्वार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आपके उच इस्तर के अधिकारी से संबंध बहतर होने से अच्छी पोजिशन प्राप्त होनी की संभवना बन सकती हैं अच्छा धनलाब प्राप्त होनी की भी आज संभवना बन सकती हैं यदि आप कोई कार्रे करते हैं तो आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है दोस्तों साती सात आपको आज कुछ नए अवसरों की प्राप्ति होगी और उन अवसरों को अपने पक्ष में मोड़ने के लिए आपके पास पूरी उर्जा और सेंसक्ती भी होगी आप आज जिस भी किसी काम में हाथ डालेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी और आज आपके सभी कार रहे आसानी से बनते चले जाएंगे जिससे आपकी आर्थिक इस्तितियां भेतर होने की संभवना पाई जाती है आज आर्थिक लाब के लिए किया गया प्रियास सफल हो सकता है साती सात आप अपने ग्यान को बढ़ाने और लोगों से अपने विचार बाटने में भी आप दिल चस्पी रखेंगे आप दूसरों की जवर्तों को ध्यान में रखते हुए सामानने से अधिक विचार सील होंगे परीजनों से मदद पाने की आपकी इक्छा आपको सेयोग पाने के लिए प्रेरित करेगी दोस्तों आज भविश्य के लिए योजन कारों में रूची बढ़ेगी कारोबार में अच्छा मुनाफ़ा आप कमा सकते हैं दिया हुआ धन आज आपको वापस मिल सकता है सोच समझ कर काम करें अनुवबी लोगों की सला आज जरूर लें आपके लिए फायदेबंद रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं जब के दोस्तों आज गाड़ी और घर की प्राप्ती के लिए किया गया प्रियास में बादाएं उत्पन हो सकती हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो केरियर को लेकर उतार चड़ाव की इस्तितिया आज आपको देखने को मिल सकती हैं परन्तु प्रियास करने से अच्छा लाब प् सबी समस्याओं के कारण आपका मानसिक तनाव भी बढ़ सकता है जिसका विपरीत असर आपकी सेयत पर पड़ेगा आज सत्रू अंद्रूनी समस्या भी हो सकता है किसी तरह का कोई विवाद चल रहा है तो सावधान रहने की आज आवा सकता है यदि किसी तरह का कोई कोट या प्रॉपर्टी से संबंदित कोई विवाद है तो ज़्यादा प्रियास ना करें अन्यता इस्तितियां विपरीत दिसा में हो सकती हैं दोस्तो साथ साथ चिंता या तनाव से आप बचें इस समय ऐसी कोई घटना होगी जिन से निवट पाना आपके लिए मुश्किल हो सक अपनी हर गलती से कुछ सीखें और अगली बार उसे धोराने से बचें समय प्रवंदक की जगा प्रात्मिक्ता प्रवंदक बने कोई अपॉइंटमेंट या अन्यक यही महतपून चीजे के भूलनी की भी आज संबहवना बन सकती हैं दोस्तो बेवजा के डर को मन से निकाल अपने प्रेम जीवन का पूर्ण रूप से आनंद लेंगे यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो इस समय उन्हें प्रपोज कर सकते हैं इसके लिए इस्तिती आपके लिए काफी अनुकूल है परन्तु यह काम आपको जल्द ही कर लेना चाहिए प्रेमी प्रेमिका के आपसी संबंद आज मदुर होने की संभवना पाई जाती हैं सातिसास दोस्तो प्यार महबत के मामले में प्रेशनसिप हैं तो उसमें कोई भी जल्दबाजी में फैसला ना करें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाइक केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तो आज वैवसाइक गति विद्यों में परिसानिया आ सकती हैं लेकिन कटिन सकते हैं कोट का चैरी से संबंदित आपको कोई अच्छी खुसकबरी आज प्राप्त हो सकती हैं विद्यार्तियों के लिए समय अच्छा है नवकरी करने वाले जातकों के लिए भी समय आज का काफी मिला जुला रहेगा जिहां दोस्तो आज का समय आपकी आर्थिक इस्तित को मजबूत बनाने में काफी महतपूर सावित होगा और आप परिवारिक संपत्ति प्राप्त कर पाने में भी आज सफल हो सकते हैं जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब का स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको अपने खानपान पर विशेश रूप से ध्यान देने की जवर्त बनी हुई रहेगी आपको ये सुनिश्चित करना होगा कि आपको अपने स्वास्त में लापरवाई नहीं करनी आज आपको अपनी सिहत के मामलों में मिले जुले परिणाम देखने को मिलने वाले रहेंगे दोस्तो मद्ध्यान के बाद आज आपका स्वास्त बिगड सकता है वहाँ चलाते समय शावधानी बरतें दोस्तो अपने भोजन सामगरी पर आप विशेश रूप से ध्यान दें और समय निकाल कर अपने लिए प्रते दिन नियमित रूप से एक्सरसाइज करें ताकि आप श् दुस्त दुरूस्त बनाए रख पाने में सफल हो इसने दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजान योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इश्णान आदिशे निर्वत्र होने के बाद एक कांसे की थाली लें या दोस्तो एक कांसे की आपको थाली लेनी है उस थाली में आपको चंदन से ओम गंग गणपते नमहा लिखकर इसके बाद आप इस थाली में पांच बूंदी के लड़ू रखकर नजदीक के भगवान श्री गनेश जी के मंदिर में जाकर दान करें जा दोस्तों ऐसा करने से आपके लिए बहुती सुवयोग बनते हैं और भगवान श्री गनेश जी बहुत जल्द प्रसन होते हैं और भक्तों के समस्ट कष्टों को दूर करते हैं जा दोस्तों आप इस उपाय को वश्य करें आपको वश्य ही विसेस लाब प्राप्त होगा द अच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैस श्री गनेश अवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद